हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे। namisha nath YouTube channel पे आप सभी को बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो पे मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ फिफ्टी रुपीज़ पे कंप्लीट होने वाला एक black Smokey eye look, जो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाला है।
और आज के इस मेकअप लुक पे हम बहुत ही अफोर्डेबल सामान यूज़ करेंगे, बहुत ही अफोर्डेबल प्रोडक्ट से, क्योंकि बहुत सारी ऐसी लड़कियाँ या ऐसी औरतें होती है जिनके पास इतना सारा मेकअप का सामान नहीं होता है। तो मैं हमेशा अपने वीडियो पे यही लाने की या यही आपको समझाने की कोशिश करती हूँ कि हम किस तरीके से जो हमारे बेसिक सामान होते हैं, जो हमारे घर पे या हमारे पास हमेशा पड़े रहते हैं, इस तरीके की जो प्रोडक्ट्स होते हैं, तो उसी में से हम किस तरीके से एक बहुत ही अच्छा सा मेकअप लुक हम अपने फेस पे क्रिएट कर सकते हैं, यही मैं आपको हमेशा बताने की कोशिश करती हूँ। और फ्रेंड्स, आप मेरे आईब्रोज़ देख सकते हैं, काफ़ी दिन हो गए हैं मैंने थ्रेडिंग नहीं करवाया है, लेकिन फिर भी बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि मैं हर टाइम जो है मेरा आईब्रोज़ थ्रेडिंग किया हुआ इस तरीके का दिखाई देता है, बट मैंने थ्रेडिंग नहीं करवाई है क्योंकि मेरा जो ये आईब्रोज़ का जो साइड वाला यहाँ पे जो ग्रोथ होता है ना, वो बहुत छोटा छोटा करके ग्रोथ होता है। तो हो सकता है आपको कैमरे पे अच्छे से नहीं दिखाई दे रहा होगा, क्योंकि इससे पहले मैंने सेल्फ थ्रेडिंग को लेके कि हम किस तरीके से अपने बिना पार्लर जाए खुद खुद से थ्रेडिंग कर सकते हैं, तो उस बारे में मैंने एक वीडियो डाला था। तो उसमें बहुत सारे लोगों ने बोला कि आपने तो पहले कर रखी है, आपने तो बहुत पहले ही बना रखी है, तो इस तरीके से बोला। तो आप लोग गलत मत समझिए, क्योंकि मैंने उस टाइम भी थ्रेडिंग नहीं करवाया था। मैंने पहले ही बोला कि मेरा जो थ्रेडिंग आईब्रोज़ जो है, उसका जो हमारा बाल होते हैं आईब्रोज़ का, वो बहुत छोटा-छोटा करके मेरा ग्रोथ होता है।
तो
हो सकता है इसी वजह से आपको कैमरे पे अच्छे से नहीं दिखाई दे रहा होगा। और हाँ, आज के वीडियो देखने के बाद में किसी भी जितने भी लोग मेरे वीडियो देख रहे हो, तो आप सबको आज के बाद ऐसा नहीं लगेगा कि हाँ हमें मेकअप करने के लिए बहुत ही बहुत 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 सारा सामान की ज़रूरत है, बहुत सारी महंगे महंगे प्रोडक्ट्स की ज़रूरत है। इस तरीके का ख्याल आपके दिमाग से चला जाएगा, क्योंकि आज के वीडियो पे मैं आपको पहले ही बोल चुकी हूँ कि ऐसे हम मेकअप करेंगे आज के वीडियो पे कि आपको लगेगा कि यार फिफ्टी रुपीज़ पे इतना अच्छा मेकअप। और आज के इस मेकअप लुक पे आप किसी भी तरीके की मतलब कि साड़ी हो या कोई सलवार सूट हो या गाउन हो, आप इस मेकअप लुक के साथ किसी भी तरीके की ब्लैक ड्रेस जो है आप पहन सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले पहले मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ कि जो भी मेरा नया फ्रेंड पहली बार के लिए मेरी वीडियो देख रहे हो, तो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो पे एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और सबसे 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 ज़रूरी बात यह है कि आप लोग वीडियो तो देखते हो, लेकिन देखते देखते चैनल को सब्सक्राइब करना भूल जाते हो बाद में, और वीडियो पे लाइक भी करना भूल जाते हो। तो ऐसा मत कीजिए, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मेकअप से रिलेटेड मैं काफ़ी सारा वीडियो जो है इस चैनल के ज़रिए मैं डालती रहती हूँ, तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएगा और आप हमारे वीडियो देख पाएंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मेरी आंखें जो है बहुत ही मतलब सूजी हुई है। दो दिन से अच्छे से मुझे नींद नहीं मिला तो इसलिए। तो चलिए हम मेकअप शुरू करते हैं। तो आज सबसे पहले मैं अपना आई मेकअप करूँगी। तो उसके लिए अपने आइज़ को सेट करने के लिए मैं यहाँ पर अप्लाई कर रही हूँ जॉनसन्स बेबी पाउडर, क्योंकि आप कभी भी आई मेकअप करो तो अपने आइज़ को जो है अच्छे से आप आपको सेट कर लेना ज़रूरी है, क्योंकि तभी आपका आई मेकअप जो है अच्छे से आप ब्लेंड कर पाओगे, वरना ब्लेंडिंग में बहुत प्रॉब्लम आती है। तो आज सबसे पहले मैं अपने आईब्रोज़ को फिल कर लूँगी। उसके लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ काजल, जो बहुत ही अफोर्डेबल है। मैं इसको जो है लोकल मार्केट से मैंने ख़रीदा था, तो मेरा जो है ये मुझे लगभग दस पंद्रह रुपए में मिल गया था। तो इससे मैं करूँगी अपने आईब्रोज़ को फिल। आज पूरा मेकअप इसी से चल जाएगा। तो नेक्स्ट मैं यहाँ पर वही वाली काजल ले रही हूँ और अपने आईलिड्स पे लगा रही हूँ। जैसे कि आप हम स्मोकी आइज़ का एक लुक देने वाले हैं, ब्लैक स्मोकी आइज़, तो मैं वही वाली काजल लेके जैसे कि हम लगाते हैं आई शेडो, ठीक उसी तरह हमें लगाना है। तो हमें दोनों आइज़ पे जो है इस तरीके से बहुत ही अच्छे से लगा लेनी है आ, काजल को। तो उसके बाद मैं दोनों आइज़ के लॉयल लैशेस पे उसी वाली ब्रश और उसी वाली काजल को थोड़ा सा अप्लाई करूँगी। तो काजल को आईलेट पे अच्छे से स्मच कर लेने के बाद मैं यहाँ पर एक ग्रे कलर के शिमरी शेड लेके बस थोड़ा सा ऊपर ऊपर मैं लगा रही हूँ। एंड उसके बाद मैं एक हल्का सा ब्राउन कलर का शेड लेके अपने क्रीज को अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी, क्योंकि हमने पूरे आईलेट पे जो है ब्लैक कलर लगाया हुआ है, तो इसलिए थोड़ा सा लाइट कलर से हम ब्लेंड कर लेंगे तो वो दिखने में और भी ज़्यादा खूबसूरत दिखेगी। एंड उसके बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक, आप इसे काजल भी बोल सकते हैं या आईलाइनर भी बोल सकते हैं। इसे मैंने लिया था लोकल मार्केट से अपना। तो मैंने यहाँ पर मैं जो जो प्रोडक्ट्स अप्लाई कर रही हूँ, यूज़ कर रही हूँ, सारे प्रोडक्ट्स का प्राइस मैं ऊपर मेंशन कर दूँगी। बाय the way ये आईलाइनर मैं पहली बार अप्लाई कर रही हूँ, लेकिन फिर भी ये मुझे बहुत ही अच्छा लगा, क्योंकि आपने देखा होगा मैंने थोड़ी देर पहले ही अपने थोड़ा सा हाथ पे लगा के आपको दिखाया था, मैं कितनी ज़ोर ज़ोर के घिस रही थी लेकिन वो मिट नहीं रहा था, तो बहुत अच्छा है। उसके बाद हम यहाँ पर लगाएंगे मस्कारा। एंड मस्कारा लग जाने के बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ वही वाली काजल, पंद्रह रुपये वाली। <laughs> तो उसी से क्या करेंगे, हम काजल लगाएंगे अपने वाटर लाइन पे, दोनों आइज़ के हम अच्छे से लगा लेंगे। तो क्या आपने कभी सोचा था कि एक दस दस रुपये वाला या पंद्रह रुपये वाला एक काजल की मदद से हम अपने पूरे मतलब आई मेकअप कर सकते हैं। इतना अच्छा एक हमने आई मेकअप कर लिया। तो ठीक है, अब हम करेंगे बेस। तो उसके लिए मैं मॉइस्चराइज़र लगा रही हूँ यहाँ पर निविया का। तो चलिए अच्छे से लगा लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, आज के मेकअप लुक पे मैं जो जो भी प्रोडक्ट्स यूज़ कर रही हूँ, ये सारा प्रोडक्ट जो है मैंने अपने लोकल मार्केट से लिया था। तो प्लीज़ आप लोग कृपया करके कोई भी इसका लिंक मत मांगिएगा कि हाँ इसका लिंक दे दीजिए ऑनलाइन शॉपिंग करने के लिए, तो मैं नहीं दे पाऊँगी। नेक्स्ट मैं यहाँ पर ले रही हूँ लॉरियल का क्रीम।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये एक कितना अच्छा सा लुक आया है ना, लॉरियल का जो हमने क्रीम लगाया है। तो लोकल मार्केट से लिया हुआ तो क्या हुआ, आप देख सकते हैं कितना अफोर्डेबल है, प्राइस कितना कम है। एंड ऊपर से जो है बहुत काफ़ी सारे लोग ऐसे होते हैं कि इतने महंगे सामान अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, इतना महंगे महंगे प्रोडक्ट्स जो है नहीं ख़रीद पाते हैं। तो चलिए हम लोकल मार्केट से लिया हुआ जो हमारा ये कम प्राइस वाला प्रोडक्ट है, तो इससे हम कितने अच्छे से एक मेकअप लुक क्रिएट कर सकते हैं ना। तो मैं यहाँ पर बेबी पाउडर अप्लाई कर रही हूँ, वो भी कॉम्पैक्ट पाउडर के तौर पे। एंड नेक्स्ट मैं यहाँ पर कॉन्टोरिंग कर रही हूँ, वही वाला काजल, थोड़ा सा बस, ज़्यादा नहीं। और हाँ, आप लोग ये मत समझिएगा कि हाँ काजल का हम लगाएंगे तो ये तो बहुत ही ब्लैक ब्लैक सा हो जाएगा। हो जाएगा अगर आप ज़्यादा लगाओगे तो। मैंने ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा हल्का सा मैंने ब्रश पे लगाया है। एंड उसके बाद मैं यहाँ पर थोड़ा सा कंटोरिंग की जैसे कि लगा रही हूँ। एंड उसके बाद मैं उसी आई शेडो पैलेट से मैं यहाँ पर जो हमारा वाइट कलर का जो शेड होता है ना, सिमरी शेड, तो उसी को मैंने हाइलाइटर के तौर पे लगाया है।
नेक्स्ट मैं यहाँ पर लगा रही हूँ हुडा ब्यूटी का लिपस्टिक एंड थोड़ा सा मेकअप को सेट करने के लिए थोड़ा सा मैं मेकअप फिक्सर लगा रही हूँ और आप फाइनल लुक देख सकते हैं।
तो फ्रेंड्स यही था मेरा आज का वीडियो एंड बताइएगा कि ये वीडियो कैसा लगा। और हाँ, आजकल मैं नोटिस कर रही हूँ कि आप लोग जो है वीडियो को देखते नहीं हो। वैसे मेरे जितने भी फ्रेंड्स हैं जो मुझे प्यार करते हैं, सपोर्ट करते हैं, लेकिन आजकल ऐसा हो गया है कि आप लोग वीडियो नहीं देखते हो। पता नहीं क्या वजह है, हो सकता है मैं आपको आपके हिसाब की वीडियो नहीं दे पा रही हूँ। तो आप प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा मुझे कि आप किस तरीके का वीडियो देखना चाहते हो। तो प्लीज़ आशा करती हूँ आप मुझे बताएंगे एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। तब तक के लिए बाय बाय।